चलो बच्चों, ये जो है हमारा थर्ड चैप्टर है क्लास सिक्स का। थर्ड चैप्टर क्लास सिक्स का है और चैप्टर का नाम है diversity in living things. Diversity in living things and their classification. इसका ये लास्ट पार्ट है। ये कौन सा है? लास्ट पार्ट है और इसीलिए हम लास्ट पार्ट की तरफ जा रहे हैं बच्चों। <clears throat> इसके लास्ट पार्ट को हम देखेंगे। हम बहुत आगे आ चुके हैं, थोड़ा हम आगे जाएँगे और देखेंगे बच्चों कि लास्ट। तो बच्चों पेज नंबर बत्तीस का ये थर्टी टू का ये पार्ट है। तो इसमें क्लासिफिकेशन करने की कोशिश की है बच्चों ब्रॉडली। इसमें ब्रॉडली क्लासिफिकेशन करने की कोशिश की है और इसको हम समझाने की कोशिश करेंगे। चलो बच्चों, आपसे आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। मैं अपनी टीचिंग क्वालिटी को बड़ा आप बढ़ाएँगे ऐसी उम्मीद करता हूँ। आप, आप समझ लेंगे ये उम्मीद करता हूँ और आप कुछ पढ़ लेंगे और मैं भी आपके साथ कुछ पढ़ लूँगा बच्चों। चलो दोनों को पढ़ना है बच्चों, मुझे भी और आपको भी। क्यों ना स्टार्ट किया जाए। ये लास्ट पार्ट है हमारी थर्ड चैप्टर का बच्चों। तो तो देखो बच्चों क्या कहते हैं पहले में, ये देखो, take a drop of water from the puddle and place it on a glass side. अब देखो पडल यानी वो डबका बोलते हैं, पॉन्ड बोलते हैं, वहाँ का छोटा सा वाटर लो और ये यहाँ रख दो, हम स्लाइड के ऊपर रख दो और स्ला ये यहाँ नहीं बच्चों सॉरी, ये स्लाइड है और ये स्लाइड यहाँ रखी जाती है बच्चों अंदर में, ठीक है, यहाँ रखी जाती है। ये मिरर का लाइट उसमें जाता है, ये माइक्रोस्कोप है, ठीक है। ये माइक्रोस्कोप में रख दो glass side, observe under the microscope, microscope के अंदर में देखो, व्हाट डू यू सी, आपको क्या मिल जाएँगे, देखो क्या मिले। When a drop of water from the puddle is seen under a microscope, innumerable microbes can be seen moving about in it. और हमें क्या दिखेंगे, इनुमरेबल मतलब असंख्य माइक्रोब्स वहाँ एक ड्रॉप में दिखेंगे, यानी बहुत सारे माइक्रोब्स हम एक ड्रॉप, पानी के ड्रॉप में देख सकते हैं। You will see the continuously moving amoeba, हम अमीबा को देख सकते हैं, पैरामीशियम को देख सकते हैं। पैरामीशियम का बच्चों चित्र है।
अम्बा का मैंने बता दिया था, ऐसा ही कुछ कैसा ही निकालो, ये अमीबा का चित्र हो जाता है, समझे बच्चों। <clears throat> और ये पैरामीशियम का चित्र है बच्चों, तो हम याद रखना चाहिए ये जो पिक्चर है ये पैरामीशियम का है बच्चों, ख्याल में रखिए, ठीक है। तो ऐसे अमीबा पैरामीशियम जैसे बहुत सारे दिखते हैं। और ये जो अमीबा <clears throat> है पैरामीशियम है, ये कैसे unicellular. What is mean by in unicellular? Uni का मतलब क्या होता है बच्चों? एक। यूनि, यूनि का मतलब होता है एक सेल वाली स्ट्रक्चर। यूनिसेलुलर <clears throat> मतलब क्या होता है? एक सेल वाली स्ट्रक्चर एनिमल की है, ऐसे को हम बोलेंगे यूनिसेलुलर एनिमल। मैंने क्या बोला? <clears throat> ये मेन वर्ड है बच्चों क्लासिफिकेशन का। यूनि मतलब वन, सेल मतलब एक, और लूलर मतलब हम निकालेंगे स्ट्रक्चर वाला, है ना, बराबर है ना। तो ये यूनिसेलुलर स्ट्रक्चर वाला एनिमल होता है, कौन सा होता है? एक तो अमीबा होता है, बराबर है, और पैरामीशियम भी होता है बच्चों। ये है पैरामीशियम का चित्र, पिक्चर है हमारे यहाँ, बराबर। अब दूसरा जो बात है, हम दूसरी जो बात है तो हॉर्स की बात करेंगे, बियर की बात करेंगे, टॉर्टॉइज की बात करेंगे। They are multi cellular animals. Multi, देखो हॉर्स कैसा है, बहुत बड़ा है ना, बराबर ना। बियर्स कैसा है, बहुत बड़ा है। टॉर्टॉइज कैसा है, बहुत बड़ा है। और ये कैसे है, मल्टी सेलुलर। मल्टी मतलब क्या होता है, अनेक, सेल मतलब सेल, और लूरल मीन स्ट्रक्चर्स, ठीक है। यानी क्या होता है, मल्टी यानी बहुत सारे, बहुत सारे सेल होने वाला एनिमल, हम उसको मल्टी सेलुलर कहेंगे। तो चलो बच्चों, एनिमल दो टाइप के होते हैं। क्या है, एनिमल्स जो होते हैं ये दो टाइप के होते हैं। पहला होता है यूनिसेलुलर और दूसरा होता है मल्टी सेलुलर। पहला कौन सा होता है, यूनिसेलुलर, और दूसरा होता है मल्टी सेलुलर। यूनिसेलुलर मतलब, मत-, मतलब बच्चों एक ही सेल होना है, उसमें एक ही सेल रहेगी। ये जनरली माइक्रोब्स होते हैं, सभी यूनिसेलुलर माइक्रोब्स नहीं होते। यह ऑस्ट्रिच का एज, ये सबसे बड़ा सेल होता है और वो विजिबल होता है बच्चों, ख्याल में रखिए आप। तो बच्चों कैन यू टेल, चालू है अपना। What is the chain of bone in the centre of our back called? अब देखो हमारे, अ, पीठ के बीच में आप ऐसा हाथ घुमाएँगे ऊपर से नीचे तो हमें कैसे एक, अ, बोन्स लगेंगे, बोन्स जिसकी स-, श्रृंखला होंगी, संकल होंगी, है ना। तो ये श्रृंखला को क्या कहते हो मालूम है क्या? इसको हम रीढ़ की हड्डी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रीढ़ की हड्डी। इसको <clears throat> वर्टिब्रेट कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्टिब्रेट कहते हैं। और ये वर्टिब्रेट सबको नहीं रहते, ये वर्टिब्रेट कॉलम जिनको रहते हैं उसको हम वर्टिब्रेट कहते हैं और जिनको नहीं रहते हैं उसको इनवर्टिब्रेट कहते हैं। इन्हें हमने देखा है एनिमल के दो ग्रुप देखे पहले, एक देखा था हमने यूनिसेलुलर, बराबर है, और दूसरा से देखा था हमने मल्टी सेलुलर। ये साइज के आधार पे हो गया क्लासिफिकेशन, लेकिन एक हमने जिसको रीढ़ की हड्डी होती है उसको हमने कहा है वर्टिब्रेट्स, और जिसको नहीं होती है उसको हमने इनवर्टिब्रेट कहा। देखो animals with a animals with a vertebral column, those without it form two groups known as vertebrate and invertebrate. अब वर्टिब्रेट और इनवर्टिब्रेट कौन है हम देखते हैं। तो जो स्नेक्स है, बर्ड्स है, फिश है, कांगारू है, as also a human are vertebrate animals. कौन कौन से है तो हम हाईलाइट करना चाहेंगे। तो ये जो है वर्टी वर्टिब्रल कॉलम वाले एनिमल्स है, कौन कौन से है? Snakes, bird, fish and kangaroos. तो ऐसे भी कुछ है जिनको वर्टिब्रल कॉलम नहीं है, वो है snail, cockroaches, earthworm do not have vertebral column and therefore they are invertebrates कहा जाता है। इसको हम कलर चेंज कर लेंगे, चलो चेंज कलर करेंगे हम, दूसरा कलर फिल करेंगे। तो ये दो ग्रुप हो गए on the basis of vertebrates and invertebrates. On the basis of vertebral column we have divide the animals into two groups, vertebrates and invertebrates. अब सेकंड भी बात यह है, some animals which lay eggs and other which give the birth to the young ones. क्या आपने मुर्गी का अंडा देखा? देखा कि नहीं? तो मुर्गी का अंडा देखा मतलब वो क्या करती है, अंडे डालती है, उसके बच्चे अंडे से निकलते हैं। लेकिन हमने गैया का अंडा देखा क्या? नहीं, हमने गैया का बछड़ा देखा, लेकिन एग्स नहीं देखा। मुर्गी का एग देखा, बाद में वो एग से बछड़ा निकलता है, <clears throat> hatch होता है। लेकिन हमने गैया का अंडा देखा नहीं है, वो तो डायरेक्ट बर्थ देती है बच्चों को। तो मतलब ऐसा है कि एनिमल लाइक्स मुर्गी lay eggs, but animal like गाय गैया वो gives the young birth to the young ones.
We learn that producing another living things like oneself is called reproduction. तो व्हाट इज रिप्रोडक्शन, ये हमें थोड़ा इम्पोर्टेंट है, तो इम्पोर्टेंट है। और रिप्रोडक्शन क्या चीज़ है हम ये बता रहे हैं। We have learn that producing another living things, क्या बोला? प्रोड्यूसिंग अनादर लिविंग थिंग्स, यानी अनादर लिविंग थिंग्स प्रोड्यूस करना, अनादर लिविंग थिंग प्रोड्यूस करना, उसको रिप्रोडक्शन कहते हैं। A hen lays eggs and hatches them. After a few days, young chick hatch out of the eggs. Eggs. अब ये हेन कैसी रिप्रोडक्शन करती है? वो क्या करती है? Lay eggs and hatches them. Eggs डालती है, उसको पकाती है और उसको अंडे को हैचेस करती है, फोड़ती है। आफ्टर फ्यू डेज मतलब आमतौर पे 21 डेज के बाद। और young one chicks hatch out the eggs, और ये एग्स के बाहर वो यंग्स वंस आते हैं, बछड़े आते हैं। लेकिन cow gives birth to the calf, cow direct अपने बछड़े को जन्म देती है। Before that a calf grow within the cow's body, और काऊ के बॉडी में ही वो बछड़ा डेवलप होता है। देखो क्या फर्क है, एक बच्चा क्या हो रहा है, एग्स में डेवलप हो रहा है, और दूसरा बच्चा ये काऊ के बॉडी में हो रहा है, है ना। तो ऐसे भी एनिमल है जो एग्स में डेवलप करते हैं बच्चे को, और कुछ एनिमल क्या है बॉडी में डेवलप करते हैं। तो according to mode of reproduction animal can classify into two types. One oviparous animal which lays eggs and viviparous animal which gives birth to their young ones. तो हम और भी <clears throat> बात देख रहे हैं, तो <clears throat> दो क्लासेस है हमारी, एक है viviparous which gives which lays eggs, वो एग्स देते हैं, उसको हम विविपोरस एनिमल कहेंगे। और जो ओविपोरस, सॉरी ओविपोरस एनिमल कहेंगे जो लेग्स ले, सॉरी ओविपोरस एनिमल उसको कहेंगे जो अंडे देते हैं, और विविपोरस एनिमल उसको कहेंगे जो यंग वन को जन्म देते हैं बच्चों। तो ये दो क्राइटेरिया हो गया। On the two criteria On the basis of these two criteria giving the birth to the young ones, इसके ऊपर हम एनिमल को क्लासिफाई कर सकते हैं दो इसमें। एक तो ओविपोरस जो लेग्स डालते हैं और विविपोरस जो बछड़े को जन्म देते हैं। तो स्लिप ऑफ टंग्स हुआ है मेरा वाला, ये स्लिप ऑफ टंग्स थोड़ा अंडरस्टैंड कीजिए ओविपोरस और विविपोरस में। ओविपोरस अंडे डालने वाले एग्स वाले होते हैं, बराबर है, और विविपोरस यंग वंस वाले होते हैं, ख्याल में रखिए, दिस इज इम्पॉर्टेंट। और स्लिप ऑफ टंग को करेक्ट कर लीजिए। बाद में देखिए बच्चों और भी है, तीसरा ग्रुप है देखो, where are the animals namely horse, bears, tortoise and alligator and fish, deer and frog to be found. ये एनिमल कहाँ रहते हैं? <clears throat> देखो मतलब एनिमल रहने के ऊपर हैबिट, हैबिटेंट्स, हैबिटेट्स के ऊपर भी उनके ये होते हैं, कैटेगरी होती है। देखो हॉर्स कहाँ रहती है? जमीन पे रहता है। <coughs> बियर्स क्या रहती है? जमीन पे, जंगल में रहती है। <clears throat> टॉर्टोइज कहाँ रहता है? पानी में, जमीन पे रहते हैं। एलिगेटर की बात है, फिश की बात है, डियर की बात है, फ्रॉग की बात है। तो इसके हैबिटेट के ऊपर भी क्लासिफाई होते हैं, उसके भी क्लासिफिकेशन हो जाता है। तो हम देखेंगे <clears throat> according to, according to habitats, habitat animal are usually classify into terrestrial and aquatic animal. अब टेरेस्ट्रियल मतलब क्या होता है? जमीन पे रहने वाले। टेरेस्ट्रियल मतलब क्या है? जमीन पे रहने वाले। और एक्वेटिक क्या होता है? पानी में रहने वाले। मछली पानी में रहती है ना, है ना, बराबर है, वो जल की रानी है, है ना, बराबर है, <clears throat> बराबर है कि नहीं। और टेरेस्ट्रियल यानी जमीन पे रहने वाले। मैंने बताया था आपको कि पंछी उड़ता है आकाश में मगर रहता कहाँ है, तो इसमें टेरेस्ट्रियल भी आ गया है और एक्वेटिक भी आ गया है। आप ध्यान से पढ़ो, इसका आंसर है देखो, पंछी तो आकाश में उड़ता है और मगर जो क्रोकोडाइल है वो क्या है? पानी में रहता है, पानी में एक्वेटिक एनिमल है। क्या है? एक्वेटिक एनिमल है। तो आपने कमेंट बॉक्स में लिखा होगा उसका आंसर, मैं, मुझे उम्मीद है आप जब जब देखोगे तब तब उसका आंसर लिखोगे। चलो भाई बच्चों, अच्छी बात है, थोड़ा पढ़ाई भी अच्छी होना चाहिए। तो according to their habits animals are usually classified into terrestrial and aquatic. तो टेरेस्ट्रियल का मतलब क्या होता है? <clears throat> हमारा टेरेस्ट्रियल का मतलब क्या होता है बच्चों, बताइए, थोड़ा जल्दी जल्दी बताइए। टेरे कमेंट बॉक्स में लिखिए टेरेस्ट्रियल यानी जमीन वाली बात, एक्वेटिक यानी क्या है? पानी वाली बात हो गई है बच्चों। और यह जो पिक्चर भी दिए है, हाउएवर ऐसा होने के बाद में भी बात है बच्चों, देखो Animals like frog, salamander, toads live in both, namely land and water, therefore they are called amphibians. अब ये भी इम्पोर्टेंट है, ये तीसरा ग्रुप है बच्चों। कुछ हम एनिमल देखते हैं, देखो कुछ एनिमल देखते हैं जो जमीन पे रहते हैं और जो पानी में रहते हैं। इसके सिवा ऐसे भी एनिमल हैं जो जमीन पे भी रहते हैं और पानी में भी रह सकते हैं। देखो ये गैया जमीन पे रह सकती है, पानी में नहीं रह सकती है। ये टॉर्टाइज ऐसा है <clears throat> वो पानी में भी रह सकता है और जमीन पे भी रह सकता है, लेकिन ये <clears throat> जमीन में रह सकती है, पानी में नहीं रह सकती। और ये ऐसा एनिमल है जो पानी ने, पानी में भी रह सकता है और ज़मीन में भी रह सकता है। तो बच्चों ये जो एनिमल है उनसे ये फ्रॉग और ये टॉर्टाइज, इसको हम एम्फीबियंस बोलेंगे। क्या बोलेंगे? एम्फीबियंस बोलेंगे। और, और बच्चों ये जो एनिमल है, जो बियर है और ये जो काऊ है, ये ज़मीन पे रहते हैं, इसीलिए टेरिस्ट्रियल एनिमल कहेंगे। इसको क्या कहेंगे? टेरिस्ट्रियल एनिमल कहेंगे। और मछली जैसा एनिमल है बच्चों, मछली का चित्र बहुत ऊपर गया है, है ना, बराबर है ना, तो उसको हम एक्वेटिक बोलेंगे, मछली जैसा एनिमल। फिश, इसका एग्जाम्पल क्या है? फिश। फिश जल की रानी होती है, हाथ लगाओ तो डर जाएँगी और बाहर निकालो तो मर जाएँगी। ऐसे जो मर जाएँगे वाली बात है, तो ये एक्वेटिक ला एक्वेटिक होते। फिश देखी कि नहीं आपने? तो बच्चों ये जो है हम दिखा रहे, तो ये एक्वेटिक वाली बात है फिश की, ये एक्वेटिक है, समझे? ये क्या है? एक्वेटिक एनिमल, एक्वेटिक एनिमल में आता है बच्चों। तो चलो बच्चों हम टेक्स्ट के तरफ हम जाते हैं, अपने आगे का टेक्स्ट कंज्यूम करते हैं। यूज your brain, आपको अपना ब्रेन यूज करना है बच्चों। What are the different criteria use to classify animal? Animal के लिए कौन कौन से क्राइटेरिया है हमने देखा है बच्चों, हमने देखा है एनिमल में बहुत सारे क्राइटेरिया है और देखे भी है। देखो यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर है, बराबर है, <clears throat> वो साइज के ऊपर है। वर्टिब्रेट इनवर्टिब्रेट है, ये वर्टिब्रल कॉलम के ऊपर है।
ओविपोरस और विविपोरस है, यानी बच्चे को रिप्रोडक्शन के टाइप के ऊपर है। इधर में हैबिटेट के बारे में टेरेस्ट्रियल, एक्वेटिक और एम्फीबियस है। तो ये क्राइटेरिया है जिसके ऊपर हम क्लासिफाई कर सकते हैं। और ऑलवेज रिमेंबर की बात है, in the living things, in the living things a lot of diversity is seen both in animal और प्लांट में। देखो लिविंग वर्ल्ड में क्या है, लॉट ऑफ डाइवर्सिटी है, जैसी प्लांट में है वैसी एनिमल में भी है। Every plant and animal is unique, और एवरी प्लांट और एनिमल कैसा है, यूनिक है, अलग अलग है बच्चों, सरी के नहीं है, वैसा वही है। We should all make effort to conserve this diversity in living world. हमें इसको कंजर्व करना है, ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट है और इसीलिए ये हमें बातें ऑलवेज रिमेंबर करना है। और हमने क्या पढ़ा है बच्चों, ये भी बात हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। पढ़ा है plants are classified on the basis of their height के ऊपर, शेप ऑफ टेम के ऊपर और पीरियड ऑफ लाइफ साइकिल के ऊपर और हैबिटेट के ऊपर हमने प्लांट को क्लासीफाई किया है। एनिमल को क्लासीफाई किया है सेल स्ट्रक्चर के ऊपर, वर्टिब्रल कॉलम के ऊपर, मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन के ऊपर और हैबिटेट के ऊपर हमने क्लासीफाई किया है। ये बातें सब हमें क्या है ख्याल रखना है, बहुत ही ख्याल करना है, ख्याल रखने वाली बातें बच्चों, और हमें ख्याल भी इसका रखना है, बराबर बच्चों। चलो आगे देखते हैं बच्चों, एक्सरसाइज है, उम्मीद करता हूँ ये एक्सरसाइज के लिए आपको बहुत सोर्स मिल जाएँगे और बहुत कुछ आपको, आ, ये मिल जाएँगे सोर्सेस, इसलिए मैं डिस्कस नहीं करना चाहूँगा बच्चों, बराबर है, ये डिस्कस नहीं करना चाहूँगा क्योंकि ये ऑलरेडी मेरा बहुत सारे इसमें डिस्कस हो गया है, डिटेल में डिस्कस। अपन लाइन टू लाइन गए हैं। <clears throat> लाइन टू लाइन जाने का फ़ायदा क्या होता है बच्चों, आपको पढ़ना नहीं आता है तो पढ़ना आ जाता है, क्योंकि आप you will repeat the video and you will observe that you will start reading, बराबर है। मैं लाइन टू लाइन जाता हूँ, हर डिफिकल्ट वर्ड का मीनिंग समझाता हूँ, इसलिए आपकी वोकेबलरी बढ़ जा रही है। मैं बहुत सारे पिक्चर दिखाता हूँ, इसीलिए आपका नॉलेज बढ़ रहा है, कौन से कौन से पिक्चर यानी कौन सा क्या होता है, पिक्चर से अंडरस्टैंडिंग आपकी बढ़ रही है बच्चों। और ये सब हेल्प करता है साइंस को डीप से, यानी डीप से समझने की कोशिश के लिए बहुत ही बहुत ही बहुत ही मायना रखता है बच्चों ये चीज़ें। तो आप, मैं उम्मीद करता हूँ ये चैप्टर आपको समझ में आया होगा। लेकिन बच्चों बात ऐसी है, <clears throat> मैंने बताया कि नॉलेज देने से बढ़ता है बच्चों, नॉलेज देने से बढ़ता है, तो आप भी ये वीडियो अपने फ्रेंड के साथ शेयर करो, बराबर है। लाइक नहीं किया तो भी चलेगा, मुझे कोई टेंशन नहीं है, बराबर है। लेकिन सब्सक्राइब करो इसलिए कि मेरे वीडियो आपको, आपको आने वाली वीडियो आपको मिलना चाहिए, इसीलिए आपको सब्सक्राइब करो, शेयर करो दूसरों के लिए नॉलेज बढ़ाने के लिए, और इसको बार-बार देखो बच्चों। और बात यह है, वीडियो कैसा लगा है इसके लिए कमेंट ज़रूर करो। कमेंट गलत हुआ होगा वो भी कमेंट करो अच्छी लैंग्वेज में, और अच्छा होगा होगा वो भी कमेंट करो, क्योंकि अच्छे कमेंट हमारी टॉनिक होती है बच्चों, हमें, हमें थकने नहीं देती अच्छे कमेंट आपके। हम बार-बार वीडियो बनाते हैं वो, और बैड कमेंट रहे तो थोड़ा नर्वस हो जाते हैं ज़रूर बच्चों, बराबर है। सो देखो, हम तो हमारी आदत बैड है, हम क्या है गलत हुआ है तो सुधारने के लिए ये केन दे देते, चपाट पनिश कर देते आपको, बराबर है। और बाद में बताते हैं चलो ये पनिशमेंट से आप सुधर जाते हो, लेकिन ये बैड हैबिट है बच्चों, ऐसा मुझे लगता है। फिर भी आप पनिशमेंट दोगे मुझे तो कोई हरकत नहीं, लेकिन ज़रूर कमेंट करो ताकि ये वीडियो आपको कैसा लगे। तो बच्चों, आप मुझे तेईस मिनट से झेल रहे हो तो मैं या मुझे इजाज़त दीजिए या दी एंड करने के लिए। चलो बच्चों बाय, मिलेंगे फिर नए चैप्टर के साथ।